नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं kapil kathpal. स्वागत है आप सभी का इस सेशन में। उम्मीद करता हूं मेरे लेक्चर्स को आप पसंद कर रहे होंगे और इसी तरह से फॉलो कर रहे हैं। डेली बेसिस पर सुबह छह बजे आपके लिए लेकर आता हूं banking, financial and economic awareness का एक नया टॉपिक। और प्रीवियस लेक्चर बहुत सारे हो चुके हैं अब तक और ये लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे आपके type of the time deposit. Okay, time deposit आखिरकार क्या होता है, टाइम डिपॉजिट के टाइप क्या होता है। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिमांड डिपॉजिट के ऊपर चर्चा की थी जो कि आपको बहुत ही डीप में मैं लेकर गया था, और उसी तरह से आज हम टाइम डिपॉजिट के ऊपर बात करेंगे जिसमें आपके आते हैं fixed deposit as well as recurring deposit. और आखिरकार रेट ऑफ इंटरेस्ट का क्या से ये फंडा होता है जो कि डिफरेंस से क्रिएट करता है कि आपका सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट और दी टाइम डिपॉजिट या फिर कह लीजिए डिमांड डिपॉजिट टाइम डिपॉजिट के बीच में रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना डिफरेंट क्यों होता है, टाइम डिपॉजिट पे आपको क्यों इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिलता है और जो आपका डिमांड डिपॉजिट है उस पर आपको rate of interest in comparison to time deposit क्यों कम मिलता है। ठीक है, सो लेक्चर की शुरुआत करने से पहले आप हमारी Studyniti App को डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर पे जाके, और हमारा एनुअल Mock Test का जो पैकेज है उसको आप जरूर एक बार देख लीजिएगा। हर एक टाइप के टेस्ट, एक एक फ्री Mock Test आपके लिए अवेलेबल है, उनको चेक कर सकते हो। और I am definitely sure you I definitely assure you that कि आपको हमारी जो Mock Test सीरीज है बहुत ही पसंद आएगी। जो भी आपके Exam रिलेवेंट चीज़ें हैं वो आपको दे रखी हैं, Exam level की चीज़ें आपको Mock Test अवेलेबल है, आपके जो Exam में आपसे पूछा जाता है एक्सपेक्टेड है, और जितने भी आपके रेप्यूटेड जिनको आप कहते हैं Mock Test सीरीज है उनके बिल्कुल ही एकदम बहुत ही टक्कर के और उनसे भी टॉप नॉच क्वालिटी के हमारे Mock Test हैं आपके, और ज़रूर एक बार देखिएगा। एनुअल पैकेज ओनली 500 रुपीज़ में अवेलेबल है, जिसमें pre mains and each and everything is available there, right. चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं। और हाँ, एक और इनिशिएटिव ibps clerk के लिए जो हमने दिए हुए हैं वो फ्री Mock Test वहां पर अवेलेबल है, आपके पांच फ्री Mock Test अवेलेबल है, उनको जरूर देख लीजिएगा, right. Okay, our today's topic the fixed deposit and the time deposit के बारे में, right. Fixed deposit and time deposit के बारे में आज हम चर्चा करते हैं। चलिए एक स्टार्ट कर देते हैं इसको। आखिरकार टाइम डिपॉजिट को टाइम डिपॉजिट क्यों कहते हैं, सबसे पहले तो हम ये समझते हैं, सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि आखिरकार टाइम डिपॉजिट जो डिफरेंशिएट है, एक डिमांड डिपॉजिट और दूसरा है टाइम डिपॉजिट। आखिरकार टाइम डिपॉजिट के नीचे दो तरीके की चीजें आती है, एक आता है Fixed Deposit, दूसरा आता है Recurring Deposit. तो आखिरकार ये इसको टाइम डिपॉजिट ही क्यों कहा जाता है? टाइम डिपॉजिट देखो इसलिए कहा जाता है इसको क्योंकि ये आपका टाइम से रिलेटेड है। Demand deposit was repayable on demand, जब भी आप डिमांड करते हैं, जब भी आप मांग करते हैं तब आपको मिलता है। बट टाइम डिपॉजिट आपका एक फिक्स टेन्योर के बाद आपको मिलता है पैसा वापस। जब भी आपने बैंक में डिपॉजिट कराया था, जब भी आपने डिपॉजिट कराया था आपका बैंक में, तो आपका क्या हुआ था, आपका एक फिक्स टेन्योर के लिए, फिक्स टेन्योर के लिए वो पैसा आपका बैंक में जमा हो गया था। वो पैसा आपका एक फिक्स टेन्योर के लिए जमा हुआ था, वो पैसा कुछ समय के लिए जमा हुआ था। वो पैसा ऐसा नहीं है कि आप जब डिमांड करें तब आपको मिल जाएगा। होता है कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जिसमें ऐसा होता है कि आप जब डिमांड करते हैं तो आपको पैसा वापस मिल जाता है, बट फिलहाल स्टार्टिंग में जो उसका नेचर है उस अकाउंट का, वो आपका टाइम टेन्योर कंप्लीट होने पर ही आपको उसका वापस, पैसा वापस मिलता है। तो इस तरह के हमारे टाइम डिपॉजिट के हमारे पास दो तरीके के अकाउंट होते हैं, एक होता है टाइम डिपॉजिट, एक होता है आपका Fixed Deposit, दूसरा होता है आपका Recurring Deposit, जिसको हम नॉर्मल भाषा में एफ डी आर डी भी कहते हैं। एफ डी आर डी आपने नाम सुना होगा, एफ डी आर डी, तो ये वही है एफ डी आर डी, ठीक है। सो एफ डी आर डी कल की क्लास में हमने करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट पढ़ा था, तो करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट का हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, कासा कहते हैं, सी एस ए आता है ना कई बार, कासा डिपॉजिट क्या है, कासा क्या है, कासा क्या है, बहुत बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और कई बार आपने कई यूट्यूब चैनल्स पे सुना होगा राफा डिपॉजिट, राफा, राफा क्या होता है, राफा को उसको डिफाइन करते हैं that is recurring recurring account and the fixed deposit account, RAFA. जबकि अगर मैं Banking Terms में बात करूँ, अगर मैं Banking टेक्नोलॉजी या बैंक सॉरी Banking टर्मिनोलॉजी की बात करूँ, अगर टेक्निकल भाषा में जो theoretical कंसेप्ट है हमारे, उसमें कहीं भी Banking के सेक्टर में कहीं भी राफा वर्ड कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करता। राफा वर्ड हमारा कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करता, हमारा कासा वर्ड जरूर एग्जिस्ट करता है, जो डेली बेसिस पर हमें जैसे टारगेट दिया गया कासा डिपॉजिट इंक्रीज, कभी भी हमें ये नहीं बोला कि राफा डिपॉजिट, राफा डिपॉजिट को इंक्रीज कर, कि there is no such term like the RAFA in our banking sector. Okay, so just ये कुछ बनाया गया था कुछ लोगों ने राफा राफा करके वाफा, और उसकी फुल फॉर्म भी आपको रटाते रहते हैं राफा राफा राफा, जबकि राफा नाम का कोई टेक्निकल टर्म होती ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती है। कासा जरूर होता है, तो कासा को याद रख लेगा। Okay, CASA and this one is the recurring deposit and the fixed deposit. So fixed deposit में आपका ये दो टाइप रेकरिंग फिक्स्ड, इनके सबसे पहले आता है आपका Fixed Deposit. Fixed Deposit के ऊपर बात करते हैं। Fixed Deposit में आपका क्या रहता है, आ, सुना होगा आपने एफडी, आपके पेरेंट्स ने आपके लिए एफडी करवाई होगी, बच्चों के लिए एफडी करवाते हैं पेरेंट्स, तो ये वही है सिंपल। एक आप बैंक में जाते हैं, एक फिक्स टेन्योर के लिए आप कुछ पैसा डिपॉजिट करवा देते हो, और फिक्स्ड जो अमाउंट है that is fixed deposit amount deposited with one time in a bank for a certain period of time. Certain period of time के लिए एक बार आपका एक मुश्त पैसा यहां पर अमाउंट किया, that is fixed amount is deposited. यानी कि आप बैंक में जाते हैं, आप बोलते हैं कि सर दस हजार की एफडी कर दीजिए मेरी, एक लाख की एफडी कर दीजिए मेरी, यही कहते हैं ना आपके पेरेंट्स कहते हैं।
पांच साल के लिए कर दीजिए, दो साल के लिए कर दीजिए, एक साल के लिए कर दीजिए, दस साल के लिए, इस तरह से कहते हो, है ना। एक साथ पैसा। सेविंग अकाउंट करंट अकाउंट में क्या होता था? सेविंग अकाउंट करंट अकाउंट में आपके बिजनेस ट्रांजेक्शन होती है। मान लीजिए आपका पैसा आया, आपने उसमें जमा करा दिया, आपको पैसे की जरूरत है, आपने उसमें पैसा निकलवा लिया, इस तरह का आपका सेविंग अकाउंट करंट अकाउंट का रहता है। बट Fixed Deposit में ऐसा कुछ नहीं होता। Fixed Deposit में आप एक बार पैसा जमा करा देते हैं, उसकी अमाउंट डिपॉजिट हो जाती है, और जो भी आपने उसमें स्टार्टिंग में टर्म्स एंड कंडीशन में कहा था कि मुझे एक साल के लिए पैसा डिपॉजिट कर दिया, दो साल के लिए, पांच साल के लिए, दस साल के लिए, उतने टाइम के लिए वो पैसा डिपॉजिट हो जाता है। और जब वो एक साल पूरा होता है तब आपको वो पैसा पूरा का पूरा मिलता है along with the interest. Interest rate के साथ मिलता है। इंटरेस्ट रेट इसमें कैसे कैलकुलेट होता है? Interest is given on the compounded quarterly basis. Compounded quarterly basis पर यहां पर ये इंटरेस्ट रेट आपके लिए अवेलेबल होता है। कंपाउंडेड क्वार्टरली का मतलब क्या है? देखो उसमें आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट किस बेस पर हुआ था? डेली बेसिस पर। उसमें इंटरेस्ट रेट कैसे हुआ था? डेली बेसिस पर कैलकुलेट हुआ था, राइट? याद होगा आपको, डेली बेसिस पर कैलकुलेट हुआ। इसमें आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको कंपाउंडेड क्वार्टरली बेसिस पर कैलकुलेट होगा। मींस आपका जो आपका कंपाउंडिंग इंटरेस्ट इसमें लगा, एक तो सिंपल इंटरेस्ट होता है, एक कंपाउंड इंटरेस्ट। अब वो तो आपको पता होगा, आपने मैथ्स में इतना तो सीखा होगा कि कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है। तो ये कंपाउंडेड क्वार्टरली बेसिस पर होता है, मींस क्वार्टरली बेसिस पर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट इसमें कैलकुलेशन आपकी चलती रहती है, राइट। सेविंग अकाउंट में डेली बेसिस पर था, इसमें क्वार्टरली बेसिस पर आपका कैलकुलेशन होती है, यानी कि आपको क्वार्टरली ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है। कंपाउंडिंग का मतलब यही हो ना, ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है, यानी कि आपका तीन महीने का ब्याज काउंट किया, फिर उसको जोड़ दिया, फिर उसके बाद जब, लेकिन जब आपको इंटरेस्ट रेट इसमें कब मिलता है, देखो सेविंग अकाउंट में मैंने आपको बताया था इंटरेस्ट रेट महीने बाद मिलता है, तीन महीने बाद मिलता है, vary from bank to bank. बस इसमें इंटरेस्ट रेट कब मिलता है? इंटरेस्ट रेट आपको एक्यूमुलेट होके कब मिलता है? इंटरेस्ट रेट एक्यूमुलेट होके आपको मिलता है बाय दी मैच्योरिटी के पीरियड पे। जब आपका यहां पर ये पीरियड, टाइम पीरियड आपका खत्म हो जाता है, तब आपको ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको वापस इसमें इंटरेस्ट जो आपको वापस मिलता है। बट यहां पर आपका इंटरेस्ट रेट के और भी फंडे होते हैं Fixed Deposit में। Fixed Deposit में इंटरेस्ट रेट आपको मंथली बेसिस पर मिल सकता है, आपको क्वार्टरली बेसिस पर मिल सकता है, आपको हाफ ईयरली मिल सकता है, आपको एनुअली मिल सकता है। कैसे? क्योंकि कुछ लोग कहते हैं, मान लीजिए कोई बहुत ही बुजुर्ग लोग होते हैं, उनका फंडा क्या होता है, उनके पास आज तक उनकी पूंजी उन्होंने इकट्ठी कर ली, उन्होंने मान लीजिए पचास लाख रुपए इकट्ठा कर रखा था अब तक, अब वो बुजुर्ग हो चुके हैं, नौकरी से नौकरी से रिटायर हो चुके हैं, ओके। सो अब वो क्या करते हैं, पचास लाख रुपए बैंक में डिपॉजिट करा देते हैं, Fixed Deposit, ठीक है। और वो बैंक को इंस्ट्रक्शंस इस तरह की देते हैं, पचास लाख की मैंने Fixed Deposit पड़ा रहने दीजिए, रख दीजिए, और उसका जो ब्याज मिलेगा वो ब्याज मंथली बेसिस पर जो भी बनेगा वो आप मेरे सेविंग अकाउंट में डाल दिया कीजिए।
ये भी सुविधा बैंक उपलब्ध कराता है। जरूरी है कि जो ब्याज मिलेगा वो आपको मैच्योरिटी में मिलेगा, एक साल बाद मिलेगा, दो साल में मिलेगा, बट आपको ब्याज जो है वो आपको यहां पर उपलब्ध करवाया जाएगा एक महीने बाद भी, तीन महीने के बाद, जैसा आप चाहें, और आपके सेविंग अकाउंट में वो ब्याज ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो बाकी मान लीजिए एक महीने बाद किया तो एक महीने में पचास लाख का जितना ब्याज हुआ वो आपके सेविंग अकाउंट में डल गया, तो वापस नेक्स्ट मंथ आपका कब पचास लाख के ऊपर ही ब्याज मिलेगा, फिर एक महीने बाद। बट अगर आपका उसी में पड़ा रहा, उसी में आपका ब्याज उसी के अंदर ऐड ऑन होता रहा, तो वो क्वार्टरली बेसिस पर कंपाउंडिंग होता रहेगा। मीन पचास लाख का जो ब्याज है तीन महीने का वो मिलेगा, वो उसी एफडी में जुड़ जाएगा, आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन एक बैक एंड में जुड़ जाएगा, और उस फिर पचास लाख प्लस इंटरेस्ट रेट के ऊपर इंटरेस्ट आपको मिलेगा अगले तीन महीने के लिए, फिर वो जुड़ जाएगा फिर, तो इससे वो कंपाउंडिंग होती है इंटरेस्ट की। अगर वो आपने निकलवा लिया तो आपकी कंपाउंडिंग हुई, पचास लाख पे ही आपको इंटरेस्ट रेट मिलता रहेगा, मिलता रहेगा और आपका चलता रहेगा जैसे आपने इंस्ट्रक्शन बैंक को दी है। तो ऐसे केसेस में भी आपका ये इंटरेस्ट रेट इस तरह से मिलता है, ठीक है। तो ये सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट क्या कहता है, premature withdrawal facilities available. So premature withdrawal facility यहां पर अवेलेबल है, यानी कि आप यहां पर आपका जो फैसिलिटी है वो आप पहले भी निकलवा सकते हो। जो मैंने आपको कहा फिक्स टाइम के लिए अवेलेबल है, फिक्स टेन्योर के लिए अवेलेबल है, बट यहाँ पर ये जरूरी नहीं है, ये आप पैसा पहले भी निकलवा सकते हो। बट यहाँ पर प्री मैच्योर कराने का मतलब ये है कि आपको जो पैसा है वो आपको आ, कुछ पेनल्टी भी चार्ज हो सकती है। काफी बैंक्स पेनल्टी लगाते हैं, it vary from bank to bank, it vary from product to product कि प्रोडक्ट किस तरह का है, बैंक कौन सा है, तो प्री मैच्योर पेनल्टी भी आप पे इंपोज कर सकते हैं, ठीक है। प्रीमैच्योर पेनल्टी क्या होती है अभी कुछ देर बाद आपको समझाऊंगा, कितनी होती है, क्या इंटरेस्ट रेट चार्ज होता है अभी आपको समझाऊंगा कुछ देर बाद। सो यहां पर मिनिमम एंड मैक्सिमम टेन्योर भी एक होता है। मिनिमम एंड मैक्सिमम टेन्योर क्या होता है? मिनिमम टेन्योर आपकी जो एफडी होती है वो सात दिन की बनाई जाती है, सेवन डेज की आपकी बनाई जाती है आपकी एफडी मिनिमम। और यहां पर ये जो सात दिन के ये जो एफडी है ये मैक्स टू मैक्स आपकी दस साल तक बनाई जा सकती है, यानी कि ये जो मैक्सिमम टेन्योर है वो आपका दस साल तक हो सकता है और मिनिमम जो टेन्योर है इसका वो सात दिन होता है, दैट इज सेवन डेज। यानी कि जो एफडी है वो आपकी सात दिन से लेकर आपके दस साल तक के लिए बनाई जा सकती है, बट ये दस साल का भी जो फंडा है वो अठारह साल तक जा सकता है। बट अठारह साल क्यों जाएगा? अठारह साल तब जाएगा in case of the court case. So सात दिन और ये अठारह साल है, ठीक है। अठारह साल वैसे नॉर्मल केस में वो दस साल ही है, बट कोर्ट केस में वो अठारह साल है। मान लीजिए कोई ऐसा आ, कोई बच्चा है, कोई बच्चा हुआ, उसके पेरेंट्स उसको छोड़ के चले गए, उनकी कोई संपत्ति है जिसको कोर्ट ने कहा कि अभी कोई उसका वारिस नहीं है, एक बच्चा है लेकिन वो अभी अभी जस्ट पैदा हुआ है, अभी उसकी एज अभी जस्ट दो महीने तीन महीने छः महीने का, तो कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट कहेगा कि उसकी सारी संपत्ति एक आपका बनाकर एक एफडी उसकी बना दी जाए जो कि बैंक में पड़ी रहेगी, कोर्ट केस के अकॉर्डिंग पड़ेगी, कोर्ट ने उसके आदेश दिया और जब वो बालिग हो जाएगा, जब अठारह साल का मैच्योर हो जाएगा तो पैसा उसको दे दिया जाएगा।
क्योंकि उसका पैसा कहीं और कोई ना ले ले या उसके एक कोर्ट में लगा दिया जाता है ना केस, आपने मूवीज में देखा होगा, तो जस्ट वही मूवीज का फंडा रियल में है, ऐसा होता है। और भी कोई बहुत सारे केस अठारह साल इसलिए रखा गया क्योंकि जो बालिग की एज, एज है वो अठारह साल है हमारे इंडिया में, तो इसलिए वो अठारह साल का फंडा रखा गया है। जबकि ये नॉर्मल अब ये चीज कम भी हो सकती है, सोलह साल पंद्रह साल, अब किस तरह से बच्चे को जरूरत है। और हाँ, ऐसा कुछ नहीं है कि अठारह साल उस बच्चे के केस में होंगे, और भी कोई केसेस हो सकते हैं जिस केस में आपका डिक्लेयर किया जाता है कि ये बंदा वारिस है बट अभी तक ये बालिग नहीं हुआ, तो इसके अभी दस साल पड़े हैं, अभी बारह साल पड़े बालिग होने, तो बारह साल की एफडी बना दी जाती है। तो बारह साल बाद जब बालिग हो जाता है वो डिसाइड कर सकता है कि हाँ भाई मुझे क्या करना है, क्योंकि हमारे जो लॉ है उसके अकॉर्डिंग कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन एक एग्रीमेंट में एंटर तभी कर सकता है जब वो आपका मेजर हो। मेजर की डेफिनेशन हमारे इंडियन लॉ में अठारह साल लिखी गई है। मींस कोई भी पर्सन आपका जब तक मेजर नहीं है तब तक वो किसी भी तरह के कॉन्ट्रैक्ट में आपका एग्री नहीं कर सकता, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं हो सकता। अगर वो कोई भी पर्सन सोलह साल की उम्र में है और वो साइन कर रहा है किसी डॉक्यूमेंट पे और आप उसके साथ एग्रीमेंट कर रहे हो तो वो एग्रीमेंट नल एंड वॉइड है। उसको हम टेक्निकल भाषा में वॉइड एब इनिशियो कहते हैं। जो लोग लॉ पढ़ी हुई है या फिर जिन्होंने आपकी कॉमर्स पढ़ी है उनको मेरी वर्ड समझ में आ रहा होगा, that is void ab initio. खैर आपको याद करने की जरूरत नहीं है, जो बाकी लोग हैं। वॉइड एब इनिशियो एक वर्ड होती है कि ऐसा कोई एग्रीमेंट जो स्टार्टिंग से ही वॉइड था, स्टार्टिंग से ही नलीफाइड, स्टार्टिंग से ही नल था, वो एग्रीमेंट वैलिड ही नहीं था स्टार्टिंग से, that is void ab initio mean starting से ही वॉइड था। तो ये वही जो चीज होती है, जब तक आप मेजर नहीं हो, अगर आप माइनर हो और आप किसी के साथ एग्रीमेंट करो तो that agreement is void ab initio. यानी कोई भी पर्सन जो सोलह साल की एज का है वो आपका किसी भी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, यानी कि वो जब तक बालिग नहीं है, इसलिए बालिग जब तक नहीं होता तब तक कोर्ट उसकी एक अमाउंट की एफडी बना के दे देता है। तो that is the maximum tenure जो आपका अठारह साल के लिए हो सकता है, but only in case of the court. But normally ये दस साल से ऊपर नहीं जाता। अगर बैंक में आप जाओगे तो बैंक को कहेंगे मेरे ग्यारह साल की एफडी बना दीजिए, बैंक नहीं बना के देगा, बैंक केवल केवल दस साल की एफडी ही बनाकर देगा आपको। ठीक है, तो ये आपका इसमें फंडा हुआ Fixed Deposit का। Fixed Deposit एक प्रकार से एफडी, एफडी हम इसको कहते हैं, एक फिक्स्ड पीरियड के लिए आपकी हो जाती है। Interest is given on compounded quarterly basis. Premature withdrawal का फंडा मैं अभी आपको बताता हूं, ठीक है, जब आपको इंटरेस्ट रेट का फंडा बताऊंगा। सो यहां पर आप आगे चलते हैं, Recurring Deposit. Recurring Deposit के ऊपर बात करते हैं। Recurring Deposit आखिरकार क्या होता है? देखो, अब आपके पास एक प्रकार से इकट्ठा पैसा नहीं है, आपके पास एक प्रकार से इकट्ठा पैसा नहीं है, आपके पास थोड़ा थोड़ा पैसा हर एक महीने आता है। ओके, सो तो आपके पास पैसा थोड़ा थोड़ा करके हर एक महीने आता है, तो आपके पास ये Recurring Deposit की सुविधा उपलब्ध होती है। When one do not want to deposit a fixed amount and want that amount is deposited every month.
एक साथ मेरे पास पचास हज़ार नहीं है, बट हर एक महीने मेरे पास दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार रुपये जुड़ते रहते हैं, तो मैं उसको जमा करवाना चाहता हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि मुझे ब्याज जो मिले वो उतना ही मिले जो Fixed Deposit में मिलता है। तो then in that case existence of the recurring deposit comes. Okay, तब यहाँ पर Recurring Deposit आपका एग्जिस्टेंस में आता है and that is the deposit every month to an account and that could fetch the similar ROI as the Fixed Deposit then the RD account is open. So lump sum amount every month is deposited. So recurring deposit आपका फंडा, थोड़ा थोड़ा पैसा आपने हर एक महीने बनाया और आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिला वो आपका मिला एफडी के अकॉर्डिंग। कितना पैसा जमा कराओगे? ये पैसा आपका दस रुपए से स्टार्ट हो सकता है। इवन आपका दस रुपए, आप दस रुपए का Recurring Deposit भी जमा करा सकते हो। डिपॉजिट मीन्स आपका एवरी मंथ दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए जमा करवाने पड़ेंगे और आपका ये चलता रहेगा। इसका जो मैक्सिमम टेन्योर वही दस साल, वही दस साल होता है जो एफडी का होता है, और मिनिमम टेन्योर इसका वैरी करता है बैंक टू बैंक। बैंक का क्या प्रोडक्ट है, तीन महीने से लेकर छह महीने इसका मिनिमम प्रोडक्ट हो सकता है। कुछ बैंक्स तीन महीने का भी ओपन करते हैं, कुछ बैंक्स छह महीने का भी ओपन कर सकते हैं आपका Recurring Deposit अकाउंट। अब यहाँ पर आरडी भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है फिक्स्ड आरडी, एक क्या होता है, एक होता है आपका फिक्स्ड आरडी, एक होता है variable. Fixed and the variable में क्या डिफरेंस है? फिक्स्ड आरडी होता है कि आपको एवरी मंथ आपने मान लीजिए फॉर एग्जांपल ले रहा हूं मैं, एवरी मंथ आपके हजार रुपए जमा हुए, एवरी मंथ आपके हजार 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 रुपए ही जमा होते रहे, ठीक है। और वेरिएबल का मतलब होता है कि आपको पता नहीं है कि मेरे एवरी मंथ कितनी सेविंग होती है। आपके किसी मंथ हजार रुपए सेविंग हो रही है, किसी मंथ आपकी दो हजार और किसी मंथ पांच हजार, किसी मंथ पांच सौ की हो रही है। तब इन that case क्या होगा? तब in that case variable fix deposit सामने आएगा, वेरिएबल Recurring Deposit सामने आएगा। तो उस केस में आपने पहले, सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरे किस मल्टीपल में मेरी सेविंग होती है। मल्टीपल कहने का मतलब आप पहले महीने आप उसमें डिपॉजिट करवा दोगे, क्या कराओगे, हजार रुपए। तो ये एक मल्टीपल आपका डिसाइड हो गया कि एवरी मंथ आप हजार के मल्टीपल में ही पैसा डिपॉजिट करवाते रहोगे, यानी अगले महीने आप इसमें दो हजार रुपए डिपॉजिट करा सकते हो, आज में तीन हजार करा सकते हो, फिर अगले महीने आपके दो हजार रुपए बच गए तो आपने दो हजार करा दिया, अगले महीने आपके चार हजार बच गए आपने चार हजार करा दिया, अगले महीने आपके एक हजार बच गया आपने एक हजार रुपए इसमें जमा करा दिया। तो ये हम देख रहे हैं ना, एक हजार के मल्टीपल में चल रहा है, दो हजार, तीन हजार, दो हजार, चार हजार, एक हजार, ये एक हजार का मल्टीपल है। तो आपको लग रहा है कि किसी भी मंथ मेरे इतने रुपए मेरे सेविंग हो जाते हैं इस मल्टीपल में, तो आप उस मल्टीपल में अकाउंट ओपन करा सकते हो। That is known as the variable, variable RD.
अब यहां पर ये मैक्सिमम कितने तक जा सकता है? कुछ बैंक्स में पांच गुना तक जा सकता है, पांच गुना तक होता है, कुछ बैंक्स में दस गुना तक होता है, कितना भी जा सकता है ये। यानी कुछ बैंक्स में आप एक हजार से लेकर दस हजार रुपए तक का वेरिएबल ओपन करवा सकते हो, कुछ बैंक्स में एक हजार से पांच हजार का ओपन करवा सकते हैं। अब ये मल्टीपल कोई फिक्स नहीं है एक हजार का ही होगा, पांच सौ के मल्टीपल भी हो सकता है, पचास के मल्टीपल में, मान लीजिए पचास के मल्टीपल का आपने अकाउंट कराया तो यानी कि पचास रुपए, सौ रुपए, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ, पांच सौ, अगर वो पांच गुना तक, अगर दस गुना तक है, अगर दस, दस गुना तक है, पांच गुना तक है तो ढाई सौ रुपये तक मैक्सिमम जा सकते हो। किसी भी मंथ आपके पास पचास रुपये पचास कराए, किसी महीने सौ सौ है, अगले महीने मेरे पास पचास हुए तो पचास करा दे, अगले महीने मेरे पाँच सौ हुए तो मैंने पाँच सौ कराया, अगले महीने साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, तो मल्टीपल का खेल है, vary from bank to bank, कितना मैक्सिमम है, ठीक है। और ये आपका कहलाता है आपका वेरिएबल, ठीक है। मान लीजिए आपने मल्टीपल में ओपन करा, दस हजार के मल्टीपल में ओपन करा तो दस हजार, बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार, पचास हजार के मल्टीपल में करा तो पचास हजार, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, इस तरह से आपका वेरिएबल डिपॉजिट हो सकता है। So that is the variable recurring deposit. So उम्मीद करता हूँ ये भी समझ में आ गया होगा। मिनिमम मैक्सिमम टेन्योर मैंने बता दिया और आपको जो मैंने अमाउंट थी वो भी बता दी, दस रुपये से शुरुआत हो सकती है और मैक्सिमम कुछ भी इसकी लिमिट नहीं है। जैसे Fixed Deposit भी कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं थी, वैसे इसमें कोई भी मैक्सिमम लिमिट आपकी नहीं है, मैक्सिमम लिमिट कितनी भी आपकी हो सकती है। ओके, हाँ, कोई डाउट नहीं रहा होगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों में सेम होता है। This are the time deposit. अब यहां पर हम नेक्स्ट चीज पे चलते हैं, एक और कंसेप्ट है यहां पर, पहले ये देख लेते हैं। ओके, सो ये कंसेप्ट क्या कहता है? ये कंसेप्ट आपका कहता है saving fixed recurring bank deposit can be open by a minor. अभी मैंने आपके बात की कि वो मेजर ही ओपन करा सकते हैं, कि मेजर कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता है इसलिए वो, बट यहां पर एक कंडीशन और है तो ये आपके माइनर के द्वारा भी ओपन कराया जा सकता है। Saving fixed recurring deposit of any age through his her natural legally appointed guardian. Guardian के थ्रू अपॉइंट होगा, ऐसा नहीं है कि वो खुद उसको ऑपरेट कर सकता है। और minor above the age of ten years may be allowed to open a saving bank account independently. ये केवल और केवल हम सेविंग बैंक अकाउंट की बात कर रहे हैं। वो इंडिपेंडेंट भी ओपन करा सकता है, बट उसकी एज 10 साल से ज्यादा होती है। बट यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगाई होती है अमाउंट ऑफ डिपॉजिट पे, vary from bank to bank, कि कितने डिपॉजिट करा सकते हैं, कितना विड्रॉ करा सकते हैं, एटीएम फैसिलिटी नहीं मिलती। सो ये सब चीजें आपकी होती हैं, उसमें उपलब्ध होती है अगर 10 साल से ज्यादा। बट 10 साल से अगर कम है और अगर वो सेविंग फिक्स रेकरिंग डिपॉजिट अगर ओपन कराया जाए तो उसके नाम से होगा। बट वहां पर मान लीजिए उसने ओपन कराया आ, किसी भी नाम से, मान लीजिए उसने मुन्ना भैया के नाम से, कालीन भैया ने मुन्ना भैया के नाम से एक Fixed Deposit ओपन कराया और मुन्ना भैया की एज पांच साल है, तो वहां पर पता है क्या लिखा होगा Fixed Deposit के ऊपर, मुन्ना भैया या फिर मुन्ना त्रिपाठी, मुन्ना त्रिपाठी अंडर गार्जियन यूजी लिखा होगा यहाँ पर। जब भी आप एफडी ऑपरेट का ओपन करवाओगे, जब आप बैंक में नौकरी लग जाओगे तो आपको याद आएगी मेरी आज की बात, वहां पर यूजी लिखा होगा, मुन्ना भैया यूजी अखंडानाथ त्रिपाठी, जिसको हम कालीन भैया के नाम से जानते हैं, ठीक है। So that is the Munna भैया। मुन्ना भैया के भी ओरिजिनल नाम चलो कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। मुन्ना भैया, यूजी कालीन भैया, उनके नाम से ओपन होगा। ऐसा नहीं है कि अकेला मुन्ना भैया के नाम से वो Recurring Deposit या फिर Fixed Deposit अकाउंट ओपन हो जाएगा, समझ गए। ये माइनर के केस में आपका ओपन होता है। अब हम नेक्स्ट एक केस समझते हैं जो कि मैंने आपको अभी बताया था कि आखिरकार ये इंटरेस्ट रेट का फंडा क्या है, प्री मैच्योर विड्रॉल फैसिलिटी का फंडा क्या है। ओके, सो यहां पर प्री मैच्योर विड्रॉल फैसिलिटी का फंडा जो है वो क्या कहता है यहां पर, आ, और रेट ऑफ इंटरेस्ट आखिरकार Fixed Deposit का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो in comparison to saving rate of interest से क्यों ज्यादा है, उसको जानते हैं। अब ध्यान से समझना, बहुत अच्छा टॉपिक अभी मैं करवाने वाला हूं आपको। ओके, थोड़ा सा स्पेस चाहिए इसमें, स्पेस, चलो लेते हैं स्लाइड को। ओके, सो यहां पर अब हम चलते हैं कि क्या फंडा होता है जिस बेस पर आपके ये रेट ऑफ इंटरेस्ट डिसाइड किया जाता है। आरओआई में लिख रहा हूं यहां पर। Okay, that is the ROI. Bank में जब आप एंटर किए होगे, बैंक में जब आप गए होगे तो आपने बैंक में एक, एक बोर्ड देखा होगा जिसमें आपका लिखा होता है सेवन टू फोर्टीन डेज, चौदह से इक्कीस दिन, इक्कीस दिन से तीन महीने समथिंग, तीन से छह महीने, छह महीने से एक साल, एक साल से दो, दो से तीन, तीन से पांच, पांच से दस, ये खैर डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। कुछ भी इस तरह का आपने एक बोर्ड देखा होगा और उसके इधर इंटरेस्ट रेट लिखे होते हैं। बहुत अच्छा कंसेप्ट बताने वाला हूं, ध्यान से समझना, बहुत मजा आएगा कंसेप्ट समझने में। सो, यहां पर ये चीज आपकी होती है। ओके, सो ये आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट एक्चुअल में ये लिखे होते हैं और ये रेट ऑफ इंटरेस्ट किसके होते हैं, डिजिटल बोर्ड पे लिखे होंगे। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं एफडी आरडी के।
आखिरकार ये रेट ऑफ इंटरेस्ट का फंडा क्या है? सात से चौदह, चौदह से इक्कीस, इक्कीस से तीन, ये डेज नंबर और टेन्योर जो है डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, ये ये मत मानिए यही होते हैं, अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो आखिरकार ये जो एफ डी आर डी है सात चौदह चौदह इक्कीस इक्कीस तीन तीन छः छः एक जो भी है, इसके जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं आप देखते हैं इसके rate of interest different different होते हैं। मीन सात से चौदह दिन का रेट ऑफ इंटरेस्ट तीन परसेंट होगा, ये तीन पॉइंट एक होगा, इस तरह से ये हो सकता है चार हो जाए, ये आपका थोड़ा बढ़ जाए साढ़े चार हो जाए, ये पाँच पॉइंट एक हो जाता है, ये फिर बढ़ने लग जाता है, कम भी होने लग हो सकता है, पाँच पॉइंट तीन हो जाए, पाँच पॉइंट पाँच हो जाए, ये इस तरह से आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता है। तो क्यों ऐसा होता है आखिरकार, क्यों ये वेरी करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट सभी से, और क्यों आखिरकार सेविंग अकाउंट से वेरी करता है रेट ऑफ इंटरेस्ट एफडी का? देखो बैंक में एक फंडा होता है जो बेसिक हमने पहली क्लासेस में पढ़ा था, वो फंडा था आपका असेट एंड द लायबिलिटी का, और अभी भी हम उसी चीज को समझ रहे हैं। अभी हम फिलहाल क्या पोर्शन समझ रहे हैं, अभी हम लायबिलिटी का पोर्शन समझ रहे हैं, लायबिलिटी पोर्शन अभी हम समझ रहे हैं ना, ठीक है। सो लायबिलिटी पोर्शन में आपका डिपॉजिट साइड लायबिलिटी होती है आपके बैंक के लिए, चाहे एफडी हो, आरडी हो, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट में जो भी पैसा बढ़ा है, that is a liability of the bank. और असेट साइड में क्या होता है, यानी कि बैंक किसी चीज को ओन करता है, यानी कि लोन्स एडवांसेस जो बैंक देता है उनको हम असेट साइड काउंट करते हैं, that is the asset side of the bank. So यहां पर असेट ये हुआ, लायबिलिटी आपका हुआ, असेट ये हुआ, तो यहां पर जो असेट लायबिलिटी है ये फंडा आपका क्लियर है, एक बेसिक फंडा क्लियर है। सो, अब यहां पर जो लायबिलिटी आई, अब बैंक में आपकर आकर आपने पैसा डिपॉजिट करा दिया, बैंक में आपने आकर सेविंग अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करा दिया जो कि आपका रहता है डिमांड पे, और जो आपने Fixed Deposit जमा कराया वो आपका डिमांड पे नहीं रहता, that is based on the time. अब ये जो पैसा आप जमा कराते हो ये पैसा किस चीज का आधार बनता है, ये पैसा आधार बनता है हम जो पैसा देते हैं लोन्स एंड एडवांसेस के फॉर्म में, ठीक है। तो यानी कि एक मैं एग्जांपल लेता हूं, मैं एक पर्सन हूं, कालीन भैया जो है, कालीन भैया ने बैंक में हजार रुपए जमा करवाए, किसमें कराए, उन्होंने सेविंग अकाउंट में हजार रुपए जमा कराए, ठीक है। और यहां पर सेविंग अकाउंट में जब उन्होंने हजार रुपए जमा कराए और उन्होंने एक एफडी में दस हजार रुपए जमा कराए, इन दोनों में उन्होंने पैसा जमा करा दिया, इसमें एक हजार, इसमें एफडी में दस हजार रुपए और एक हजार रुपए उन्होंने सेविंग में। अब मेरे पास यहां पर लोन लेने कौन आया, लोन लेने गुड्डू भैया आए, लोन लेने गुड्डू भैया हमारे पास आते हैं और गुड्डू भैया कहते हैं कि मुझे दस हजार रुपए का लोन चाहिए, या फिर गुड्डू भैया कहते हैं मुझे चाहिए ग्यारह हजार रुपए का लोन।
गुड्डू भैया कहते हैं ग्यारह हजार रुपए का लोन। सो मैं मान के चलता हूं मेरे पास दो ही कस्टमर एज ऑन डेट में बैंक में, एक है कालीन भैया, दूसरे हैं गुड्डू भैया। कालीन भैया ने मेरे पास ग्यारह हजार रुपए जमा करा दिए, जिसमें दस हजार रुपए तो Fixed Deposit में करे हैं, एक हजार रुपए उनके सेविंग अकाउंट बढ़े। और उसी तरह गुड्डू भैया मेरे पास आए ग्यारह हजार रुपए का लोन लेने। तो बैंक का फंडा ये होता है, बैंक के पास जो डिपॉजिट होता है उसी को लोन के फॉर्म में देते हैं, राइट। बैंक उसी को लोन के फॉर्म में देता है। तो बैंक ने कहा कि मेरे पास हाँ ग्यारह हजार रुपए पड़ा है, मैं उसको लोन के फॉर्म में गुड्डू भैया को दे देता हूं। बैंक ने गुड्डू भैया को दे दिया। अब यहां पर जो कालीन भैया थे, कालीन भैया मुझे दस हजार रुपए जो डिपॉजिट करवा के गए थे वो पांच सालों के लिए करा के गए थे। कितने के लिए? पांच सालों के लिए। ये तो फिक्स था कि पांच साल पहले गुड्डू जो कालीन भैया वो पैसा नहीं निकलवाएंगे, एक टाइम डिपॉजिट हो सकता है निकलवा लें, प्रीमेच्योर विड्रॉवल, वो एक एक्सेप्शनल केस है, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। बट यहां पर वो पांच सालों का फंडा यही समझते हैं कि पांच सालों में वो आपका पैसा नहीं निकलवाएंगे। एक हजार रुपये वो सेविंग अकाउंट में जो कि डिमांड के अनुरूप है, जब भी वो चाहे डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। अगर उनको दो दिन बाद चाहिए वो पैसा निकलवा लेंगे, तीन दिन बाद चाहिए, हो सकता है दो साल ना निकला, हो सकता है पांच साल निकला है, बट हो सकता है निकलवा ले। बट गुड्डू भैया जो है इनको लोन पांच साल के लिए चाहिए था, इनको लोन पांच साल के लिए चाहिए था। तो यहां पर फंडा क्या हुआ, यहां पर फंडा ये हुआ कि हमारे पास दस हजार रुपए पांच साल के लिए उपलब्ध है, बट गुड्डू भैया को जो लोन है वो पांच साल के लिए चाहिए, यानी गुड्डू भैया पांच साल बाद लोन चुकाएंगे हमारा। अगर गुड्डू भैया पांच साल बाद लोन चुकाएंगे तो ग्यारह हजार रुपए हमारे पास जो पांच साल बाद वापस आएंगे उसी को हम आ, कालीन भैया को पैसा वापस दे देंगे। सो गुड्डू भैया का जो पैसा है जो पांच साल बाद हमें ग्यारह हजार रुपये आएगा, वही हम कालीन भैया को पैसा वापस दे देंगे पांच साल बाद, क्योंकि कालीन भैया ने पांच साल के लिए एफडी करवाई थी, दस हजार की कराई थी। अब एक हजार का देखते हैं कहाँ लोच होगा। सो एक मैं एज्यूम कर रहा हूं कि पांच साल बाद ही गुड्डू भैया हमें पैसा वापस देंगे। नॉर्मली वैसे बैंक में लोन में क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है कि आपका ईएमआई होते हैं, किस्तों में पैसा वापस आता रहता है। बट एक मैं सिंप्लीफाई करने के लिए अभी वो कॉम्प्लिकेशन में नहीं जा रहा, आपको सिंप्लीफाई वे में बता रहा हूं कि ऐसा कुछ करना है हमें, राइट। सो इस केस में क्या हुआ, ग्यारह हजार रुपये जो हमारे वापस आए यहाँ पर और पांच साल बाद, और इसी से ग्यारह साल बाद जो हमने पैसा वापस आया उसमें से दस हजार रुपये हमने वापस कालीन भैया को दे दिया। हो गया ये फंडा क्लियर यहाँ पर। अब आप कहोगे सर एक हजार रुपये कहाँ से देंगे? एक हजार रुपये हो सकता है कि हमारे पास जो कालीन भैया वो ना ही लेकर गए एक हजार रुपये, एक एजम्पशन है कि नहीं लेकर गया, तो हमारे पास पड़ा है ग्यारह हजार रुपये और ग्यारह हजार रुपये हमने दे दिया और ये ग्यारह हजार रुपये चुका दिया। अब यहां पर कालीन भैया को क्या मिलना है, कालीन भैया को यहां पर इंटरेस्ट मिलेगा ग्यारह हजार रुपये जो जमा कराए, और ये गुड्डू भैया हमें इंटरेस्ट देंगे। सो ये इंटरेस्ट मान लीजिए इनसे हमने दस परसेंट चार्ज किया और कालीन भैया को हमने पांच परसेंट इंटरेस्ट दिया, तो यहां पर पांच परसेंट बैंक ने मुनाफा कमा लिया। हो गया पांच परसेंट का मुनाफा बैंक का हो गया, ऑब्वियस है, है ना। बैंक ने प्रॉफिट कितना कमाया, पांच परसेंट का बैंक ने यहां पर प्रॉफिट कमा लिया।
डन हो गया ये सिंपल सा एग्जांपल। अब यहां पर थोड़ा सा इस एग्जांपल को कॉम्प्लिकेट करते हैं। ओके, इस एग्जांपल को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट करते हैं। क्या करते हैं कॉम्प्लिकेशन? हम यहां पर कहते हैं कि गुड्डू भैया जो हैं वो कहते हैं कि मुझे 10 साल के लिए लोन चाहिए। गुड्डू भैया कहते हैं कि मुझे 10 साल के लिए लोन चाहिए, और हमारे जो कालीन भैया कहते हैं मैं तो एफडी 5 साल के लिए कराऊंगा। मैं अज्यूम कर रहा हूं कि एक ही कस्टमर हमारे पास लोन लेने वाला, एक ही कस्टमर हमारे पास पैसा देने वाला, और वहीं से पैसा हमें लोन के फॉर्म में हम देंगे जहां से डिपॉजिट आएगा। तो अब क्या किया जाए? अब यहां पर किया जा सकता है कि क्यों ना हम कालीन भैया को कहें, एक सुविधा दें कालीन भैया को, उनको कहें आप कालीन भैया 5 साल के लिए पैसा मत जमा कराओ, आप ना 10 साल के लिए पैसा जमा करा दो, हम आपको जो ब्याज है ना हम ज्यादा देंगे, हम आपको 7% देंगे अगर आप 10 साल के लिए जमा कराते हैं। कालीन भैया सोचते हैं कि यार ठीक है यार, 7 साल के लिए मैं पैसे जमा कराऊँ तो मुझे तो ब्याज 7%, 10 साल के लिए जमा कराऊँ तो मुझे ब्याज 2% फालतू मिल रहा है, जबकि मैं 5 साल के लिए कराता हूँ तो मुझे ब्याज मिल रहा है 5%। कालीन भैया सोचते हैं, तो कालीन भैया एग्री कर जाते हैं। कालीन भैया कहते हैं ठीक है मैं 10 साल के लिए पैसा जमा करा देता हूँ, मुझे 7% दे दीजिए। कालीन भैया एग्री, ओके ओके, ये हमारा आ जाता है कभी कभी तंग करने के लिए, ओके कोई बात नहीं। सो यहां पर हमने क्या किया, कालीन भैया एग्री 7% पर देने के लिए, और हमारा भी गुड्डू भैया को भी हमने एग्री कर दिया कि आपको 10 साल के लिए पैसा मिल जाए, क्योंकि हमें पीछे से 10 साल के लिए पैसा मिल गया, 10 साल के लिए पैसा मिल गया, हम आगे तैयार हो गए। तो यहां पर क्या हुआ, 10 साल के लिए पैसा 10% पे हमें मिला, ओके, और उसको हमने 7% वापस दे दिया, फिर भी बैंक ने 3% इसमें कमा लिया। तो ये फंडा अब थोड़ा सा आप इसको वाइड एंगल से सोचो, थोड़ा सा इसको वाइड एंगल से सोचो कि अगर बैंक को जब भी पैसा चाहिए, जितने टाइम के लिए पैसा चाहिए बैंक को, यानी कि बैंक एक देखता है कि मुझे कितने टाइम के लिए लोगों की पैसे लोन लेने की मांग आ रही है। अगर मुझसे लोग ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम मांग रहे हैं 5 साल के लिए लोन, 3 साल के लिए लोन, 6 साल के लिए लोन, 1 साल के लिए लोन, तो मैं उसके अकॉर्डिंग मैं कस्टमर्स को अट्रैक्ट करूंगा कि इतने टाइम पीरियड के आप एफडी मेरे पास ज्यादा जमा कराइए। और लोगों को अट्रैक्ट करने का सबसे मेन तरीका क्या है, उस वक्त के लिए इंटरेस्ट उनको ज्यादा ऑफर कर दो। अब आपको याद आ रहा होगा ये बोर्ड, जब आप बैंक में जाते हो तो ये बोर्ड आपको दिख रहा होगा जिसमें बैंक का अलग-अलग टाइम का अलग-अलग इंटरेस्ट रेट लिखा होता है Fixed Deposit आरडी का। तो जब आप ये बोर्ड देखते हो तो यहां पर आप देख सकते हो, इस बोर्ड को देखकर अगर बैंक का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे ज्यादा आपको 5 से 10 साल की स्लैब का मिल रहा है, यानी कि बैंक के पास डिमांड है 5 से 10 साल के लोन की ज्यादा से ज्यादा, इसलिए वो आपसे 5 से 10 साल का लोन जो है वो 5.5% पे आपको Fixed Deposit दे रहे हैं।
हो सकता है साढ़े पांच परसेंट आप कुछ दिन बाद दो से तीन साल के लिए देखो, जरूरी नहीं है कि बढ़ता हुआ है या घटता हुआ होता है, जरूरी नहीं है, डिपेंड्स। हो सकता है कि ये ज्यादा हो, ये कम हो, ये कम हो, ये ज्यादा हो, ये ज्यादा हो, ये कम हो, कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। और ये चीज आपकी रिवीजन होती रहती है, तभी तो आप कहते हो कि बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा वेराई करते रहते हैं। एफडी का इंटरेस्ट जो मैंने दो महीने पहले मुझे मिला था अब नहीं मिल रहा, वो एफडी के रेट ऑफ इंटरेस्ट सर दो साल पहले बहुत ज्यादा थे, अब नहीं है, है ना। तो it purely depends upon the rate of interest of the loan. Loan पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, लोन का टेन्योर कितना देना है, लोन का फंडा क्या है, उसके ऊपर आपके एफडी के रेट ऑफ इंटरेस्ट डिपेंड करते हैं। आपको किस टाइम के लिए आपको लोन पैसा चाहिए, किस टाइम के लिए आप मार्केट में ऑफर कर रहे हैं, किस टाइम पीरियड के लिए आपको मार्केट से पैसा वापस मिलेगा, लोन का पैसा आप दे रहे हैं वो कितने टाइम में आपको वापस मिलेगा, ये भी उस पर भी डिपेंड करता है। तो ये लोन आपका जो वापस मिला ये that is the FDRD, और ये आपका इंटरेस्ट रेट उस पर डिसाइड करता है। और ये सब चीज जो मैंने आपको इस बोर्ड पे अभी बताई है, इस पूरी की पूरी चीज को हम कहते हैं असेट लायबिलिटी मैनेजमेंट। क्या कहते हैं? Asset liability management. Asset side यानी कि लोन साइड, लायबिलिटी साइड यानी कि डिपॉजिट साइड। ALM लिख लेना, ALM, that is the asset liability management. Asset liability management जो ये मैंने अभी आपको समझाया। बैंक अपना एक अलग से डिपार्टमेंट ओपन करता है, बैंक का अलग से डिपार्टमेंट है जो ये काम करता है कि कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा आपका Fixed Deposit पे, आरडी पे, कि हमें अपना जो असेट का पोर्शन है यानी कि लोन्स एडवांसेस का पोर्शन है, हम कंपैरिजन कर सके, हम उसको अवेलेबल करा सके लोगों को in comparison to the fixed deposit हमारे पास कितना पैसा आ रहा है। अगर हमें लग रहा है कि इस पीरियड के लिए हमें लोन्स एडवांसेस डिमांड ज्यादा है तो हम उस पीरियड के लिए Fixed Deposit का इंटरेस्ट रेट ज्यादा कर देंगे ताकि लोग उस रेट उस पीरियड के लिए ज्यादा अट्रैक्ट हो और उस पीरियड के लिए ज्यादा वो जमा पैसा करवाएं। ओके, सो उम्मीद करता हूं ये चीज आपको समझ में आई होगी अब कि क्यों आखिरकार रेट ऑफ इंटरेस्ट यहां पर आपका वेरी करता है अलग अलग टाइम पीरियड का। और इस तरह के हमारे बहुत सारे कस्टमर्स होते हैं। यहां पर मैंने गुड्डू भैया, कालीन भैया, सिर्फ दो कस्टमर को लेकर आपको एग्जांपल डिस्कस किया। यहां पर बहुत सारे अनगिनत कस्टमर होते हैं, रोज आते हैं, रोज लोन लिया जाता है, रोज डिपॉजिट लिया जाता है, रोज डिपॉजिट दिया जाता है, ये सब रहता है। अब यहां पर एक और चीज, सेविंग अकाउंट पे जो मैंने अभी तो Fixed Deposit सेविंग अकाउंट एक हजार पे रेट ऑफ इंटरेस्ट तीन, साढ़े तीन, दो परसेंट क्यों रहता है? ना सॉरी दो तो नहीं, तीन, साढ़े तीन परसेंट क्यों रहता है जो अभी चल रहा है फिलहाल एज ऑन डेट जब मैं ये लेक्चर ले रहा हूं, क्यों चल रहा है? क्योंकि सेविंग अकाउंट का rate of interest in FD से हमेशा कम इसलिए रहता है क्योंकि वो डिमांड पे है, वो रिस्की है हमारे लिए, हमें पता नहीं है कि वो कब निकाल के ले जाए, तो हम उस पर इतना ब्याज नहीं देते। वो तो जस्ट एक आ, कह सकते हैं, एक कोई चीज कहते हैं ना, अट्रैक्ट करने के लिए कोई चीज बनाई गई है कि बैंक में पैसा रखवाने के लिए कोई चीज अट्रैक्ट करने के लिए बनाई गई है, that is the फंडा।
दैट इज फंडा कि आपको तीन परसेंट का एक छुनछुना पकड़ा दिया तो तीन परसेंट पे आप ब्याज लीजिए, बट उसका बैंक को कोई मतलब नहीं है। बैंक का जो आ, हमेशा जो बैंक का फिक्स है वो तो Fixed Deposit है ना, बैंक का फिक्स तो Fixed Deposit ना, ये तो कभी भी निकलवा लोगे एक हजार पे तभी बैंक इस पे उतना रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं देता जितना कंपैरिजन टू दी ये देता है। अब यहाँ पर हो सकता है Fixed Deposit का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है सात से चौदह दिन, चौदह से इक्कीस दिन का जो पंद्रह बीस दिन का रेट ऑफ इंटरेस्ट वो सेविंग अकाउंट जितना होता है, क्योंकि वो ऑब्वियस है सेविंग अकाउंट को भी हम इतना ही मानते हैं, इतना तो चलो पड़ा रहेगा, पाँच सात दिन तो हमारे पास पैसा पड़ा रहेगा, तो उसके इक्विवेलेंट ही होता है। तो इसलिए उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, क्योंकि वो डिमांड है, कभी वो निकलवा लेगा, हमारा वो सारा का सारा असेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट है वो बिगड़ सकता है, इसलिए उस पर हम इतना इंटरेस्ट नहीं देते, है ना। और उस पर हमें फिर कमाई भी ज़्यादा होती है। मान लीजिए तीन परसेंट पे दिया तो आगे हम दस परसेंट पे दे रहे हो तो हमें कमाई भी ज़्यादा हो रही है। Fixed Deposit हमारे पास फिक्स पड़ा रहा तो हमारी उस पर डिफरेंस जो है हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट का वो भी कम है, तो हमें इनकम भी कम हो रही है। तो ये बहुत सारे कस्टमर, बहुत सारे सब कुछ आता है हमारे पास। अब एक नेक्स्ट कंसेप्ट जो हमने छोड़ा था दैट वाज दी ओके, वो कंसेप्ट क्या था? वो कंसेप्ट था आपका आ, ये वाला प्री मैच्योर विड्रॉल फैसिलिटी का। प्री मैच्योर विड्रॉल फैसिलिटी, अब यहाँ पर आप सोचोगे कि सर हाँ तो कस्टमर के पास जब प्री मैच्योर विड्रॉल फैसिलिटी तो वो अवेल कर लेगा, जी हाँ अवेल कर सकता, बट उसमें बैंक, उसमें कस्टमर को नुकसान हो सकता है। क्या नुकसान होता है? कस्टमर ने मान लीजिए पांच साल के लिए एफडी करवाई और उसने वो एफडी आपकी सबसे मैक्सिमम उस टाइम था रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच साल की एफडी का साढ़े पांच परसेंट, साढ़े पांच परसेंट मैक्सिमम उस एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट था, तो बैंक ने वो उसको अवेलेबल करा दी। अब भाई थोड़ा चालाक निकला, वो कहता है यार मेरे साढ़े पाँच परसेंट पे तो होगी, एक साल मैं जाऊंगा बैंक में और एक साल बाद मैं साढ़े पाँच परसेंट ले लूंगा। एक साल में उसने देखा कि पाँच पॉइंट एक मिल रहा था और पांच साल का उसको पांच पॉइंट पांच मिल रहा था। उसने ये सोचा माइंड में कि मैं एफडी का पांच पॉइंट पांच पे ले लेता हूं पांच साल के लिए और एक साल बाद जाकर मैं उसको निकलवा लूंगा बैंक में, तो प्री मैच्योर फैसिलिटी अवेलेबल है, यानी एफडी के मैच्योर होने से पहले जब हम पैसा निकलाते हो दैट इज प्री मैच्योर, तो वो प्री मैच्योर फैसिलिटी अवेलेबल है उसमें, तो मैं पांच पॉइंट एक, मैं साढ़े पांच में ले लूंगा। तो बंदो क्या बैंक वाले बेवकूफ थोड़ी ना बैठे हैं कि आपको साढ़े पांच दे देंगे, नहीं। That is the premature withdrawal facility is available but along with the penalty. Penalty क्या है? पेनल्टी इसमें दो तरीके की होती है। जब आप बैंक में एक साल बाद जाओगे, एक साल बाद इस स्लैब में जाओगे जब आप एक साल बाद, तो बैंक जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो साढ़े पांच नहीं देगा, वो उस टाइम पे जो एक साल का ब्याज होगा, जब जब आपने एफडी करवाई थी ना उस टाइम पे साढ़े पांच था, तो उस टाइम पे देखा जाएगा एक साल का ब्याज क्या था, तो बैंक का जो सिस्टम है वो उतना ही ब्याज आपको देगा, बैंक साढ़े पांच परसेंट नहीं देगा। अगर आपने बैंक ने आपको पिछले प्रीवियस बैकएंड पे दे चुका है तो वो भी आपका रिकवर कर लिया जाएगा, आपको ब्याज जो है पांच पॉइंट एक परसेंट के हिसाब से ही मिलेगा, वो साढ़े पांच नहीं मिलेगा। पहली चीज, पहली पेनल्टी तो ये, ये आप बैंक को इस तरह से बेवकूफ नहीं बना सकते कि प्री मैच्योर विड्रॉल करा लिया और ब्याज आपने पांच साल का ले लिया, नहीं हो सकता। नेक्स्ट थिंग इसमें ये होती है, नेक्स्ट थिंग इसमें होती है कि आपकी जो कई बैंक्स ऐसा करते हैं, अमाउंट टू अमाउंट वेरी करता है। नॉर्मली कई बैंक्स आपका इसमें टाइम लिमिट, इसमें आपका एक लिमिट लगा रखी है कि इतने अमाउंट से कम की एफडी जो अगर प्री मैच्योर कराओगे तो आप पेनल्टी नहीं लेंगे, इससे ज्यादा अमाउंट की एफडी अगर मैच्योर कराओगे तो उसमें हम प्री मैच्योर पेनल्टी लेंगे। ये बैंक आपका करता है। तो यहां पर आपका क्या किया जाता है, यहां पर आपका बैंक पेनल्टी चार्ज करता है एक परसेंट से लेकर कोई बैंक पॉइंट फाइव चार्ज करता है, कोई एक परसेंट चार्ज करता है, depending upon the bank to bank, ठीक है। तो यहां पर मान लीजिए पांच पॉइंट एक दिया तो बैंक इसमें से एक परसेंट पेनल्टी चार्ज करके बैंक आपको चार पॉइंट एक ही देगा, ये भी हो सकता है अगर आपने प्री मैच्योर। तो यहां पर इसलिए प्री मैच्योर लगाई जाती है कि बैंक का सेट लाइबिलिटी जो मैनेजमेंट है वो बैलेंस रहे, वो बिगड़े ना। नहीं तो ऐसे सारी दुनिया करती रहेगी, पांच साल का करवाई एक साल में निकलवा ली, तो वो बहुत रेयर केस में होता है, क्योंकि उसको पता है कि भाई मुझे पेनल्टी लगी है, मुझे कोई फायदा नहीं है। वो only and only emergency case में प्री मैच्योर विड्रॉल कराता है, नहीं तो नहीं कराता। और बैंक का आपका जो फंड है वो भी आपका सेफ रहता है, वो भी मैनेजमेंट पूरी प्रॉपर रहती है। तो ये चीज आपकी हुई इसमें एफ डी आर डी के रेट ऑफ इंटरेस्ट की प्री मैच्योर की। अब यहाँ पर कई बार आपने सोचते हैं सीनियर सिटीजन को ब्याज ज्यादा मिलता है तो सीनियर सिटीजन को बैंक ज्यादा ब्याज देता है, वो एक सुविधा है। बैंक आपका कोई बैंक पॉइंट फाइव देता है, कोई बैंक एक परसेंट देता है। स्टाफ के केस में भी आपको एक परसेंट ज्यादा ब्याज मिलता है, तो that is a facility, nothing else. वो बैंक की फैसिलिटी दी जाती है। बुजुर्ग लोगों को, आपका सीनियर सिटीजन को ब्याज ज्यादा दिया जाता है। बुजुर्ग लोगों को ब्याज क्यों ज़्यादा दिया जाता है? क्योंकि बुजुर्ग लोग जब होते हैं ना, जो सीनियर सिटीजन होते हैं, वो अपना ना पैसा ना हमेशा सेफ जगह रखना पसंद करते हैं। वो अपना पैसा ना टाइम पीरियड थोड़ा ज्यादा रखते हैं। वो उनका जो डिपॉजिट रहता है ना, वो एक क्या कहते हैं उसको, एक ट्रस्टवर्दी रहता है, क्योंकि उनकी कोई और इनकम नहीं है। इनकम इन द सेंस कि उनको पता है मैंने बैंक में जमा करा दिया और बैंक वालों को पता है इनका पैसा आ गया तो बैंक पैसा हिलेगा नहीं। अगर आप एक यंग हैं, आपको पैसा कभी भी जरूरत पड़ जाती है, आप पैसा निकलवा लेते हो, जमा करा देते हो, निकलवा लेते हो, जमा आप पांच साल का कराए, दो साल की एफडी कराई, एक साल की एफडी कराई। बट एक बुजुर्ग इंसान जो होता है वो ज्यादा टेंशन नहीं लेता, वो जाता है बैंक में पैसा जमा कराता है तो उसका बैंक में पैसा पड़ा रहता है। तो इसलिए बैंक कहता है कि यार यार फ्लक्चुएशन ज्यादा नहीं होगा तो उनको हम थोड़ी सी सुविधा उपलब्ध करा सकते हैं। अगर जब फ्लक्चुएशन ज्यादा नहीं है, हमारे पास इतना फुटफॉल नहीं है, हमारे पास आएंगे नहीं ज्यादा, टाइम नहीं लगेगा, हर एक चीज हमें आराम से मिल रही है उनका फंड, तो क्यों ना उनको सुविधा प्रोवाइड करें। स्टाफ को तो वैसे ही नॉर्मल स्टाफ के केस में बहुत सारी सुविधा देती है, तो उसमें से एक सुविधा स्टाफ को भी दी जाती है, राइट, एक परसेंट ज्यादा ब्याज के साथ। सो ये सारा का सारा उम्मीद करता हूँ ये सेट लाइबिलिटी का फंड आपको समझ में आया होगा। Fixed Deposit पे इंटरेस्ट रेट जो ज़्यादा दिया जाता है इन कंपैरिजन सेविंग अकाउंट, वो भी समझ में आएगा, और Fixed Deposit Recurring Deposit का फंडा भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा। और ये क्लास आपको अच्छे से समझ में आई होगी, पसंद आई होगी, ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और कल की क्लास में हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे आखिरकार सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट या फिर ये सारे अकाउंट ओपन करने की फॉर्मेलिटी क्या होती है, आखिरकार केवाईसी नॉर्म्स क्या होते हैं, नो योर कस्टमर नॉर्म्स होते हैं, know your customer, anti money laundering, कैसे ब्लैक मनी वाइट मनी में कन्वर्ट की जाती है, वो सारी चीज़ों को हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। बहुत मज़ेदार क्लास, बहुत इंटरेस्टिंग क्लास रहने वाली है। कल की क्लास को मिस मत कीजिएगा। और शेयर कीजिएगा प्लीज़ इस क्लास को, एक आपके लिए मैं फ्री ऑफ कॉस्ट ये लेक्चर्स उपलब्ध करा रहा हूँ, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए मेरे इस इनिशिएटिव को और लेकर आइए जो भी आपके दोस्त हैं जो भी बैंक की preparation कर रहे हैं उनको भी अपने पास, क्योंकि ये लेक्चर्स ना ही केवल जनरल अवेयरनेस से बट इंग्लिश में भी एज वेल एज इंटरव्यू की preparation में भी हेल्पफुल रहेंगे। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने का अगले सेशंस में। Take care, bye bye, see you in the next session, जिसमें हम फॉर्मेलिटीज़ देखेंगे, अकाउंट को ओपन करने क्या है, केवाईसी देखेंगे, सीएफटी क्या होता है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, कैसे किया जाता है, कैसे होता है, उसको बचाने के क्या क्या तरीके हैं। See you in the next session. Take care, bye bye, and like, share, subscribe the channel.